आज आपातकाल की बरसी है और आपातकाल का दौर अब याद दिलाने वाली है भारतीय जनता पार्टी। मध्य प्रदेश में मीसा बंदियों का करेगी bjp सम्मान और bjp प्रदेश कार्यालय में सुबह ग्यारह बजे होगा ये सम्मान, जिला स्तर पर भी होगा सम्मान समारोह। तो देखिए, मैं आपको बता दूं, पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को आपातकाल लग गया था और आज उसकी बरसी है। आज पचास साल पूरे हो रहे हैं आपातकाल को लगे हुए और ऐसे में पच्चीस जून को एक काला दिवस के रूप में मना रही है भारतीय जनता पार्टी। और इस दिन मध्य प्रदेश से ये खबर मिल रही है कि मीसा बंदियों का भारतीय जनता पार्टी सम्मान करने वाली है। bjp प्रदेश कार्यालय में सुबह ग्यारह बजे सम्मान समारोह होगा, जिला स्तर पर भी समारोह रखा है bjp ने। और कल ही पीएम का बयान सामने आया था कि पच्चीस जून भूलने वाला दिन नहीं है, इसी दिन संविधान को पूरी तरह नकार दिया गया था और उसी को देखते हुए अब ये मनाया जा रहा है। मैं आपको बता दूं कि आखिर इतिहास क्या कहता है आपातकाल का। पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को लगा था आपातकाल और इक्कीस इक्कीस महीने के लिए हुई थी emergency लागू। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इक्कीस मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर तक रहा था। इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले की वजह से लगा था आपातकाल और इंदिरा गांधी ने ये emergency देश भर में लगाई थी। विपक्ष के बड़े नेताओं को भेजा गया था जेल emergency लगने के बाद और साठ लाख से ज्यादा लोगों पर करवाई गई थी नसबंदी। ये कहता है emergency का इतिहास। साथ ही साथ देश में लगा पहला राष्ट्रीय आपातकाल था ये। उन्नीस सौ पचहत्तर का वो साल था, आज ही का वो दिन था, पच्चीस जून का वो दिन था जब emergency लगी थी। और अब इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए रुख करूंगी मेरे सहयोगी सूरज तिवारी का, भोपाल से जुड़ गए मेरे साथ। सूरज, मध्य प्रदेश भी emergency का ये दिन खास तौर पे मनाना चाहती है, याद दिलाना चाहती है और उसी को लेकर कुछ कार्यक्रम भी रखे गए हैं, क्या जानकारी है उस पर?
देखिए, निश्चित तौर पर अंजलि, आज पच्चीस जून है और पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर के दिन, जब उन पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर था, तभी emergency का ऐलान तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने किया था और उसके बाद लगभग इक्कीस महीने emergency का दौर चला था।
जी
इस emergency में कई ऐसे लोग थे जिनकी नसबंदी की गई थी, पत्रकार हों, समाज सेवी हों, विपक्ष के नेता हों, जो जेल में डाल दिए गए थे। और बड़ा कहीं ना कहीं आपातकाल जिस तरह से था, अखबार तक, अखबार जो होते थे उनको भी निकलने की इजाज़त, जो इतिहास कहता है, इजाज़त लेनी पड़ती थी, सेंसरशिप जैसा मामला सामने आया था।
जी
इसी को लेकर भारतीय जनता पार्टी आज कार्यालय में जो मीसाबंदी वाले लोग हैं उनको कहीं ना कहीं सम्मानित करना चाहती है, साथ में देश को याद दिलाना चाहती है कि आपातकाल एक काला दिन था। और खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता हों, उन्होंने ब्लैक डे कहा है इसे।
जी
तो कहीं ना कहीं bjp आज का, का bjp की अगर बात करें तो आज प्रदेश कार्यालय में ग्यारह बजे कार्यक्रम है, जो मीसाबंदी वाले लोग हैं उनको सम्मानित करेगी।
जी
साथ में देश को ये याद दिलाएगी कि आपातकालीन इंदिरा गांधी, यानी जब उस समय कांग्रेस सरकार थी, जो आपातकाल लगाया गया था वो इतिहास का एक ऐसा काला दिन है जो।
बिल्कुल बिल्कुल सूरज, हम देखते हैं मीसा बंदियों के लिए सम्मान निधि की राशि भी भारतीय जनता पार्टी देती है और बढ़ाती है, लगातार सम्मान करती है और आज के दिन भी खास हो जाता है उनका सम्मान करना और भारतीय जनता पार्टी ये मौका नहीं छोड़ती हुई दिख रही है। आप बने रहिएगा मेरे साथ क्योंकि अगली बड़ी खबर भी मिल रही है मध्य प्रदेश से। देखिए, सी एम की अध्यक्षता में अब कैबिनेट बैठक होने वाली है एम पी में। कैबिनेट में बजट प्रस्तावों पर लगेगी मुहर। साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए से अधिक का हो सकता है इस बार का बजट। महंगाई भत्ता और पेंशनरों को लेकर लिए जाएंगे अहम फैसले, ये जानकारी मिल रही है। जहां अब मध्य प्रदेश में मोहन सरकार की कैबिनेट बैठक होनी है तो उसमें बजट को लेकर खास तौर पर चर्चा की जा सकती है। सी एम की अध्यक्षता में ये कैबिनेट बैठक होगी और कैबिनेट में बजट प्रस्तावों पर मुहर लगती दिख रही है। साढ़े तीन लाख करोड़ ये आंकड़ा निकलकर सामने आ रहा है। साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए से अधिक का हो सकता है इस बार का बजट और महंगाई भत्ता और पेंशनरों को लेकर लिए जाएंगे कई अहम फैसले, ये जानकारी भी निकलकर सामने आ रही है। और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए फिर से रुख करूंगी मेरे सहयोगी सूरज तिवारी का, लगातार बने हुए मेरे साथ। सूरज, अब मध्य प्रदेश कैबिनेट का जो फोकस है वो बजट पर नजर आ रहा है क्योंकि मानसून सत्र शुरू होने वाला है। ऐसे में अब प्रदेश के बजट पे भी खास चीजों पर गौर करना बहुत जरूरी हो जाता है सरकार के लिए। क्या जानकारी है इस पर?
निश्चित तौर पर अंजलि, आज मोहन कैबिनेट की बैठक है, एक बड़ी बैठक होने जा रही है। करीब साढ़े दस बजे मंत्रालय में मुख्यमंत्री मोहन यादव ये बैठक लेंगे और बैठक में कई ऐसे अहम मुद्दे हैं जिस पे चर्चा होगी, कई ऐसे प्रस्ताव हो जिस पे हरी झंडी मिल सकती है।
जी
चाहे आ, क्योंकि बजट इस बार मोहन सरकार का बजट भी पेश होगा, मानसून सत्र एक जुलाई से स्टार्ट होने वाला है, शुरू होने वाला है। ऐसे में मोहन सरकार का जो पूर्ण बजट है वो भी पेश होगा। बजट पे चर्चा हो सकती है, पेंशनरों की पेंशन पे चर्चा हो सकती है, महंगाई भत्ता हो, एजुकेशन के जो मुद्दे हो, कई ऐसे प्रस्ताव हैं जिस पे चर्चा होगी और चर्चा करने के बाद कई ऐसे प्रस्ताव हैं जिस पे हरी झंडी भी मिल सकती है।
जी
क्योंकि एक जुलाई से मानसून सत्र शुरू होने वाला है, उससे पहले ये एक बड़ी बैठक मोहन कैबिनेट की होने जा रही है।
जी
बैठक करने के बाद मुख्यमंत्री मोहन यादव दोपहर के करीब बारह बजे दिल्ली के लिए भी रवाना होंगे।
सूरज, ये जानकारी भी आई थी कि बुजुर्गों की पेंशन बंद कर दी गई है, तो अलग अलग पेंशन स्कीम्स का सत्यापन भी करना है सरकार को, इसको लेकर भी जानकारी आ रही थी, तो क्या उन चीजों को लेकर भी इस कैबिनेट बैठक में विशेष चर्चा हो सकती है?
अंजलि, देखिए, निश्चित तौर पर कई अहम प्रस्ताव हों, चाहे शिक्षा से जुड़े मुद्दे हों, चाहे पेंशन से जुड़े मुद्दे हों, चाहे अन्य मुद्दे हों, सभी ऐसे मुद्दे हैं।
जी
लगभग दर्जनों ऐसे मुद्दे हैं, जिस दर्जनों ऐसे प्रस्ताव हैं जिस पे चर्चा होगी और चर्चा करने के बाद कुछ ऐसे प्रस्ताव हैं जिस पे मोहन सरकार की जो कैबिनेट है, कैबिनेट बैठक के बाद हरी झंडी मिल सकती है।
जी बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं एक अहम बैठक मानी जा रही है अंजलि, क्योंकि साढ़े दस बजे बैठक होगी। तमाम जो मंत्री हैं अलग अलग विभागों विभागों से जुड़े वो मौजूद रहेंगे और बैठक के बाद ही पता चल पाएगा अंजलि कौन कौन से प्रस्ताव हैं जो पास हुए, किस प्रस्ताव को हरी झंडी मिली।
जी बिल्कुल
अंजलि।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया सूरज तमाम अपडेट्स के लिए। और अब अगली बड़ी खबर मिल रही है भोपाल से। देखिए, पीएम श्री एयर एम्बुलेंस ने अपना काम शुरू कर दिया है। हार्ट अटैक आने पर पचपन साल के व्यक्ति को पहुंचाया गया भोपाल एयर एम्बुलेंस के जरिए। एयर एम्बुलेंस की मदद मिलने से बची है युवक की जान और मरीज को निःशुल्क मिली एयर एम्बुलेंस की सेवा। तो देखिए, एयर एम्बुलेंस मार्च में जो सेवा शुरू की गई थी, अब उसका फायदा भी मिल रहा है मरीजों को। पीएम श्री एयर एम्बुलेंस ने किया है शुरू अपना काम और हार्ट अटैक आने पर पचपन साल के व्यक्ति को पहुंचाया गया भोपाल। एयर एम्बुलेंस की मदद मिलने से उस व्यक्ति की जान बच गई और मरीज को निःशुल्क मिली एयर एम्बुलेंस की सेवा। मध्य प्रदेश सरकार की महत्वाकांक्षी योजना पीएम श्री एयर एम्बुलेंस योजना का लोगों को लाभ मिलना शुरू हो गया है और इस योजना के पहले हितग्राही मऊगंज जिले के गोविंदलाल तिवारी बने हैं। उन्हें रविवार की रात हार्ट अटैक की शिकायत हुई, जिसके बाद उन्हें रीवा के मेडिकल कॉलेज में भर्ती किया गया। गोविंदलाल तिवारी की हालत स्थिर नहीं होने पर उन्हें भोपाल रेफर किया गया और जिसके बाद उनके परिजनों ने पीएम श्री एयर एम्बुलेंस योजना का लाभ उठाते हुए गोविंदलाल तिवारी को भोपाल पहुंचाया। तो देखिए, पीएम श्री एयर एम्बुलेंस ने अपना काम शुरू कर दिया है और इसके पहले हितग्राही बने हैं पचपन साल के व्यक्ति। भोपाल से एक हैरान करने वाली तस्वीर निकलकर सामने आई है। देखिए, बीच सड़क पर स्टंटबाजी का वीडियो आया सामने। हमीदिया रोड पर ई रिक्शा चालक का खतरनाक स्टंट देखने को मिला है। ई रिक्शा स्टंटबाजी का वीडियो सोशल मीडिया पर अब जमकर वायरल हो रहा है और दो पहिया पर ई रिक्शा चलाता नजर आ रहा है ये युवक। आप देखिए इस तस्वीर को, कितनी हैरान परेशान करने वाली है कि खुलेआम बीच सड़क पर इस तरीके की स्टंटबाजी कहीं ना कहीं खुद के लिए भी खतरनाक साबित हो सकती है और आसपास मौजूद लोगों के लिए भी खतरनाक साबित हो सकती है। इस वायरल हो रहे वीडियो को दिखाने का मतलब Vistaar News का सिर्फ इतना है कि इस तरीके की हरकतें ना करें। अपील है आपसे, क्योंकि इससे आपकी जान भी जा सकती है। देखिए, बीच सड़क पर स्टंटबाजी का ये वीडियो निकलकर सामने आया है और ये तस्वीरें हमीदिया रोड पर मिल रही है। हमीदिया रोड पर ई रिक्शा चालक का खतरनाक स्टंट देखने को मिला है, जहां ई रिक्शा स्टंटबाजी का ये वीडियो अब सोशल मीडिया पर भी जमकर वायरल हो रहा है।
और देखिए, नई सरकार बनने के बाद मध्य प्रदेश में मानसून सत्र की शुरुआत होने जा रही है। इस सत्र में मोहन सरकार पहला पूर्ण बजट पेश करेगी। कुछ देर पहले मैं और मेरे सहयोगी सूरज तिवारी इसी पर चर्चा कर रहे थे और माना जा रहा है कि ये बजट साढ़े तीन लाख करोड़ का होने वाला है। एक तरफ सरकार का कहना है कि वो जनहितकारी बजट लाएगी, तो वहीं विपक्ष भी सत्र के दौरान सरकार को घेरने के लिए कमर कस रहा है। एक तरफ बजट को लेकर सरकार पूरी तरीके से तैयार है, तो वहीं विपक्ष भी पूरा तैयार नजर आ रहा है। देखिए रिपोर्ट इस पर।
एक जुलाई से मध्य प्रदेश विधानसभा के मानसून सत्र की शुरुआत होने जा रही है, जिसमें मोहन सरकार अपना पहला पूर्ण बजट पेश करेगी। ये साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का हो सकता है। इस सत्र में बजट और अनुदान मांगों पर चर्चा के साथ सरकार आधा दर्जन विधेयक भी विधानसभा में मंजूरी के लिए लाएगी। बजट की तैयारियों को लेकर मध्य प्रदेश के डिप्टी सी एम और वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा का कहना है कि मध्य प्रदेश सरकार का जो बजट पेश होगा वो बेहतर और जनहितकारी होगा।
बजट पूर्व तैयारी जो करना चाहिए वो पूरी बजट पूर्व तैयारी चल रही है और बाकी लोगों से भी, आम जनता से भी सुझाव आमंत्रित किए हैं। सभी विभागों से भी हमने तैयारी के संबंध में पूरी जानकारी ली है। तो हम कोशिश करेंगे कि आने वाला मध्य प्रदेश सरकार का बजट यशस्वी मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी के नेतृत्व में जो बजट पेश होगा हमारा मध्य प्रदेश सरकार का, वो बेहतर होगा, जनहितकारी होगा, जनता से जुड़ा हुआ होगा, जनता के लिए होगा और सर्वस्पर्शी बजट हम लाने की पूरी कोशिश करेंगे।
तो वहीं वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा ने कांग्रेस पर भी जमकर निशाना साधा। क्या कुछ कहा ये भी सुनवाते हैं।
कांग्रेस के पास नहीं है कुछ। कांग्रेस पहले तो जब खुद अपन जब सरकार में बैठे थे तब का बता दे, अभी तो कोई कमी नहीं है, मुझे नहीं लगता कि कोई कमी है। पूरी तरह से सरकार अच्छी चल रही है और जितनी योजनाएं सरकार के द्वारा चलाई जा रही थी वो निरंतर जारी रहेगी, किसी प्रकार की कोई कटौती उसमें नहीं होगी।
इधर मानसून सत्र को लेकर कांग्रेस की तैयारियां भी पूरी हैं, जिससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि इस बार का सत्र खूब हंगामेदार होगा। सरकार को घेरने के लिए कांग्रेस के पास कई मुद्दे हैं। नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंघार के ट्वीट से ही अंदाजा लगाया जा सकता है कि इस बार कांग्रेस नर्सिंग घोटाला, शिक्षकों की नियुक्ति समेत कई मुद्दों को लेकर सरकार को घेरेगी।
सुनीता सिजू को रजिस्ट्रार नर्सिंग की उनको बर्खास्त किया, एक अच्छा कदम है। लेकिन मोहन यादव जी से मैं कहना चाहता हूं कि बड़े मगरमच्छों को आप क्यों छोड़ना चाहते हो? ए सी एस सुलेमान जो कोरोना काल से घोटाले करते आ रहे हैं, क्या वो इसके अंदर भागीदार नहीं है? विश्वास सारंग जो इसके मंत्री रहे, क्या वो इसमें भागीदार नहीं है? तो ये सीधा सीधा घोटाला करने वाले ये लोग हैं, इन पे ये बड़े मगरमच्छ है। मोहन यादव जी, इन पे कार्रवाई करना चाहिए, ना कि कोई छोटी मछली पे कार्रवाई।
तो वहीं पी सी सी चीफ जीतू पटवारी ने इन मुद्दों को उठाने का इशारा पहले ही कर दिया था, जब उन्होंने नर्सिंग घोटाला मामले में सोशल मीडिया पर जनता से आह्वान किया कि जनता उन्हें मुद्दे और जानकारियां भेजे ताकि मुद्दों को कांग्रेस सार्थक तरीके से विधानसभा में उठा सके।
कांग्रेस पार्टी आपका सहयोग चाहती है इस सरकार के चेहरे को उजागर करने के लिए, आम जनता का सहयोग चाहती है, करप्शन के अगेंस्ट लड़ाई लड़ना चाहती है। नेता प्रतिपक्ष जी ने एक टोल नंबर इस संदर्भ में जारी किया, उसका उपयोग करो, साक्ष्य भेजो, जानकारियां भेजो।
मानसून सत्र को लेकर सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों अपनी अपनी तैयारी में जुटा है। जहां विपक्ष सरकार को घेरने की पूरी तैयारी कर रहा है, तो वहीं मुख्यमंत्री ने इसके लिए राज्य मंत्रियों को जिम्मेदारी सौंप दी है। अब देखना होगा कि सत्र में कौन किस पर भारी पड़ेगा। Bureau report, Vistaar news.
बात बजट की हो ही रही है तो इस वक्त की बड़ी खबर मिल रही है नगर निगम बजट से जुड़ी हुई। भोपाल नगर निगम का बजट दो जुलाई को आएगा। बजट बैठक में पेश किया जाएगा बजट और महापौर मालती राय पेश करेंगी ये बजट। पच्चीस सौ करोड़ रुपए का बजट पेश हो सकता है और दस फरवरी को अंतरिम बजट पेश हुआ था और उसके बाद अब पूर्ण बजट जो है वो दो जुलाई को पेश किया जाएगा। भोपाल नगर निगम का बजट दो जुलाई को आएगा, जहां बजट बैठक में पेश किया जाएगा बजट और महापौर मालती राय पेश करेंगी ये बजट। बताया जा रहा है कि पच्चीस सौ करोड़ रुपए का बजट पेश हो सकता है इस बार और इससे पहले दस फरवरी को अंतरिम बजट पेश हुआ था और अब नगर निगम के बजट से जुड़ी हुई ये बड़ी अपडेट मिल रही है कि दो जुलाई को बजट पेश किया जाएगा। और देखिए, लोकसभा चुनाव में जीत के बाद पहली बार गुना पहुंचे केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया का जोरदार स्वागत किया गया। जैसे ही सिंधिया गुना पहुंचे, bjp कार्यकर्ताओं और उनके समर्थक उनके स्वागत के लिए उमड़ पड़े। उनके स्वागत के लिए अलग अलग जगहों पर मंच भी बनाए गए थे। वहीं लक्ष्मीगंज से कार में खड़े होकर सिंधिया ने लोगों का अभिवादन किया और जीत के लिए उनका आभार भी जताया। इस दौरान लोगों ने जमकर फूल बरसाए। कुछ इसी तरीके की तस्वीर लोकसभा चुनाव के दौरान प्रचार प्रसार के दौरान भी निकलकर सामने आई थी, जहां वो अपने समर्थकों के बीच पहुंचे थे। और अब जहां प्रचंड जीत हासिल कर चुकी है भारतीय जनता पार्टी, वो भी सांसद बन चुके हैं और केंद्रीय मंत्री का पद संभाल चुके हैं। उसके बाद इस तरीके की तस्वीर निकलकर सामने आ रही है।
और देखिए, कांग्रेस छोड़ चुके दिग्गज नेता और विधायक रामनिवास रावत का बड़ा बयान सामने आया है। जहां कांग्रेस बागी विधायकों पर कार्रवाई करने के लिए पत्र सौंपेगी, वहीं इस पर रामनिवास रावत ने कहा कि हम कांग्रेस के साथ बैठेंगे ही नहीं और कहा कि समय आएगा तो इस्तीफा भी दे दूंगा। क्या कुछ कहा, सुनवाते आपको।
आना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, हम बैठ बैठेंगे ही नहीं हम। नहीं ना तो कोई मेरी शर्त थी, मेरी तो कांग्रेस ने ये शर्त थी कि कांग्रेसी को टिकट दो, कांग्रेसी को टिकट नहीं देते हुए एक ऐसे आदमी को टिकट दिया जो सदस्य भी नहीं था, bjp से विधायक रहा था। आ, पार्लियामेंट मुरैना का टिकट ऐसे व्यक्ति को दिया जिसने मैं दो बार लड़ा, दोनों बार विरोध किया, बूथ कैप्चर किए, और वो उस दिन तक जिस दिन तक टिकट दिया था उस दिन तक सदस्य नहीं था। मैं जानकारी में तो ये भी आया कि लेन देन करके टिकट दिया था।
अगली खबर इंदौर से। इंदौर की रेवती पहाड़ी पर मंत्री कैलाश विजयवर्गीय का अलग अंदाज देखने को मिला। कैलाश विजयवर्गीय ने पहाड़ी पर पोकलेन मशीन चलाई और जमीन पर गड्ढे किए। पहाड़ी पर ग्यारह लाख पौधे लगाए जाने हैं। मैं आपको ये जानकारी दे दूं, जिसकी मॉनिटरिंग खुद मंत्री कैलाश विजयवर्गीय कर रहे हैं। ग्यारह लाख पौधे लगाकर इंदौर रिकॉर्ड भी बनाएगा और इंदौर की रेवती पहाड़ी पर मंत्री कैलाश विजयवर्गीय का ये अलग अंदाज देखने को मिला, जहां कैलाश विजयवर्गीय ने पहाड़ी पर पोकलेन मशीन चलाई और जमीन पर गड्ढे भी किए। पहाड़ी पर ग्यारह लाख पौधे लगाकर इंदौर रिकॉर्ड बनाने वाला है, जिसकी मॉनिटरिंग खुद मंत्री कैलाश विजयवर्गीय कर रहे हैं। अच्छा, एम पी के छिंदवाड़ा में भाजपा का समर्थन करने से नाराज पति ने पत्नी को तलाक दे दिया। मामला कोतवाली थाना क्षेत्र का है, जहां मुस्लिम समुदाय की महिला के भाजपा में शामिल होने से नाराज पति ने उसे ट्रिपल तलाक दे दिया। अब पुलिस ने महिला की शिकायत पर केस दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
छिंदवाड़ा से एक अनोखा मामला देखने को मिला है। एम पी के छिंदवाड़ा में तीन तलाक का एक अनोखा मामला सामने आया है। छिंदवाड़ा में भाजपा का समर्थन करने से नाराज पति ने पत्नी को तलाक दे दिया। मामला कोतवाली थाना क्षेत्र का है, जहां मुस्लिम समुदाय की महिला के भाजपा में शामिल होने से नाराज पति ने उसे ट्रिपल तलाक दे दिया। अब पुलिस ने महिला की शिकायत पर केस दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। अब इस पूरे मामले को विस्तार से समझ लीजिए। दरअसल ट्रिपल तलाक का यह अनोखा मामला पत्नी के bjp में शामिल होने पर आया है। पति दहेज के लिए भी अपनी पत्नी को प्रताड़ित करता था और आठ साल पहले ही इनकी शादी हुई थी। पुलिस ने अब इस पूरे मामले पर शिकायत दर्ज करके जांच शुरू कर दी है। कोतवाली टी आई उमेश गुल्हानी ने कहा है कि पूरे मामले की जांच के बाद उचित कार्रवाई की जाएगी। फिलहाल महिला की शिकायत पर केस दर्ज कर लिया गया है। उधर छिंदवाड़ा में इस मामले को लेकर चर्चा का बाजार भी गर्म है। लोग कह रहे हैं कि सरकार की लाख कोशिशों के बावजूद तीन तलाक के मामले कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं। Bureau report, Vistaar news.
और अगली खबर उमरिया से। उमरिया में स्वास्थ्य सुविधाओं के हाल का गजब नजारा देखने को मिला है, जहां C M H O doctor R K Mehra शराब के नशे में धुत होकर बाइक स्टंट करते दिखाई दिए। सी एम एच ओ साहब शराब के नशे में अपने पद को ही भूल गए और इस कदर झूमते नजर आए कि नशे में बदहवास होकर बाइक से ही गिर गए। अब नशे में धुत सी एम एच ओ साहब का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। इस तरीके की हरकत एक जिम्मेदाराना शख्स जब करता है तो वो वायरल हो जाती है। उमरिया से ये तस्वीर निकलकर सामने आई, जहां उमरिया में सी एम एच ओ साहब नशे में धुत होकर बाइक से गिर गए। स्टंटबाजी करते दिखे उससे पहले, लेकिन स्वास्थ्य सुविधाओं।